हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? कैसा लगा इंट्रोडक्शन आज का? तो आज से हमने आपके लिए इंट्रोडक्शन बनाया है। तो कल हमने interference का एनालिटिकल ट्रीटमेंट देखा था बच्चों, और आज हम उसी क्वेश्चन का अगला पार्ट देख रहे हैं जिसे कहा जाता है band width. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हमारे कल के क्वेश्चन का ही अगला पार्ट है। तो मैं एक बार कल के जो क्वेश्चन है उसके बारे में हम एक बार डिस्कशन करेंगे, और जहां से खत्म किया था बेटा वहीं से हम क्या करेंगे, आज का क्वेश्चन भी स्टार्ट करेंगे। मैं फिर से बहुत शांति से आज का क्वेश्चन पढ़ाने वाला हूं। तो जैसे आपने कल का क्वेश्चन देखा था, आज का भी क्वेश्चन देखिए, बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। हमने क्या किया था, हमने एस वन से पी तक light भेजा था, एस टू से पी तक light भेजा था, और S two P minus S one P, sorry इसको हम बराबर लिखते हैं, हमारे पास था S two P minus S one P हमारा बन गया था बेटा पाथ डिफरेंस। अब इस पाथ डिफरेंस को हमने निकाला था, हमने डी कही थी डिस्टेंस बिटवीन टू सोर्सेस, और कैपिटल डी भी कह लिया था distance between source and screen, और इसे हमने पाथ डिफरेंस की लैंग्वेज में निकाल लिया था एक्स डी अपॉन डी। याद है आपको, एक्स डी अपॉन डी निकाल लिया था। अब एक्स डी अपॉन डी से इवन मल्टीपल में आपको मिले थे bright पॉइंट और ऑड मल्टीपल में मिले थे हमें dark पॉइंट। अब bright पॉइंट्स मिले, dark dark पॉइंट्स मिले, तो इनके बीच में एक तैयार हो गया interference. अब वो interference कैसा दिखता होगा समझ लीजिए। ये हमारी क्या है, स्क्रीन है। ये मैं आपको प्रैक्टिकल interference कैसा दिखता है वो बता रहा हूं। ये समझ लीजिए हमारी स्क्रीन है। मैं क्या करूंगा, हमारे ऑरेंज कलर के पेन से निकालूंगा bright पॉइंट और ब्लू कलर के पेन से निकालूंगा dark पॉइंट। तो समझ लीजिए ये पॉइंट हमारा तैयार हुआ, इसे हमने कह लिया हमारा bright पॉइंट। फर्स्ट bright की कंडीशन निकाली थी। इसके बाद इमीडिएटली कौन सा पॉइंट तैयार होगा, हमारा dark पॉइंट तैयार होगा। समझ लीजिए this is our dark point. Bright के बाद इधर भी क्या तैयार होगा, dark तैयार होगा। फिर से dark के बाद क्या तैयार होगा हमारे लिए, bright तैयार होगा। तो हमने निकाल लिया bright पॉइंट निकाल लिया। इधर भी ऊपर क्या तैयार होगा, bright के बाद dark के बाद हमारा तैयार होगा bright, और फिर से कौन सा पॉइंट तैयार होगा हमारा, dark पॉइंट तैयार होगा। यानी ये हमारे लिए डायग्राम ऐसी बनेगी। यानी हमारा ये जो है point, these are bright points, और इनके बीच में ये जो पॉइंट्स बन रहे हैं हम कौन से पॉइंट्स कह रहे हैं इन्हें? dark पॉइंट्स कह रहे हैं। तो यहां पे एक क्वेश्चन अराइज होता है कि what is mean by band width. तो हम band width कैसे निकाल सकते हैं? band width क्या नाम में है, क्या डिफाइन करेंगे हम? The distance between two successive bright bands और टू सक्सेसिव dark bands. यानी distance between two successive bright bands निकालेंगे पहले। Distance between two successive bright bands में bright बैंड कहां पे मिलेगा, ये समझ लीजिए हमारा फर्स्ट bright, ये हो गया हमारा सेकंड bright. इनमें की जो डिस्टेंस है इसे हम क्या कहेंगे? band width कहेंगे। और distance between two successive dark bands, इनका डिस्टेंस वो भी क्या हो जाएगी, हमारी band width हो जाएगी। एक आप समझ लीजिए, bright बैंड और dark बैंड इनकी साइज कैसी रहेगी? सेम ही रहेगी, इनमें कोई फर्क नहीं होगा। तो समझ लीजिए हमने bright bands की डिस्टेंस निकाला और dark बैंड्स की डिस्टेंस निकाला, हमें कैसा मिलेगा? सेम ही मिलेगा। यानी देखिए ना आप, अगर दो bright में का हमें डिस्टेंस निकालता हूं तो मुझे कौन सी width मिलती है? मुझे dark की width मिल जाती है। और अगर मैं दो dark में का डिस्टेंस निकालता हूं तो मुझे कौन सी width मिल जाती है? bright की width मिल जाती है। कोई भी एक width कैसी रहेगी? सेम रहेगी। तो this is the structure. यानी हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इस ये कैलकुलेट करने के लिए हमें करना पड़ेगा, समझ लीजिए width को मैं W से इंडिकेट करता हूं, तो second bright minus first bright, ऐसे मुझे कैलकुलेशन करने पड़ेंगे। Second bright minus first bright, तो मुझे width मिल जाएगी dark बैंड की। और second dark minus first dark मिलेगा तो मुझे width मिल जाएगी bright बैंड की। दोनों bands की width कैसी रहेगी बेटा? सेम ही रहेगी। मैं कैलकुलेट करके भी दिखाऊंगा, लेकिन हम इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, ऐसा मैं आपको बोल रहा हूं। तो width के लिए आपको डेफिनेशन याद रखनी पड़ेगी। width आप कैपिटल एक्स से भी इंडिकेट कर सकते हैं, डब्ल्यू से भी इंडिकेट करते हैं। कुछ सिलेबस में यानी N C E R T, C B S E में डब्ल्यू से इंडिकेट किया जाता है। स्टेट बोर्ड के पहले सिलेबस में क्या होता था कि एक्स से इंडिकेट किया जाता था। Both are the same thing, indication ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हम क्या कह रहे हैं, डेफिनेशन ज्यादा इंपॉर्टेंट है। The distance between two successive bright bands और two successive dark bands. Successive का मतलब क्या है, इस dark बैंड में और इस dark बैंड में नहीं कैलकुलेशन होगा। हमें क्या निकालना पड़ेगा, दो सक्सेसिव dark bands, यानी third dark minus second dark, fourth dark minus third dark, ऐसा ही कैलकुलेशन करना पड़ेगा। सक्सेसिव का मतलब होता है जो एक साथ है, यानी one two three four, this is the succession. तो हम डिफाइन कर रहे हैं फिर से, the distance between two successive bright bands और two successive dark bands, it is known as band width. तो हम आपको इसका एक्सप्रेशन भी निकाल के दिखाऊंगा, बहुत easy एक्सप्रेशन है, एग्जाम में ये एक्सप्रेशन भी बहुत बहुत ज्यादा बार पूछा गया है, बहुत शांति से हम देखेंगे। तो चलिए निकालते हैं band width for bright bands. तो दोस्तों मुझे क्या है, मुझे लेक्चर बीच बीच में पॉज करना अच्छा नहीं लगता, तो फिर मैं अब क्या करूंगा, पॉज नहीं करूंगा, हम लेक्चर के साथ कंटिन्यू करेंगे, तो आप बस साथ देना। हम क्या निकाल रहे हैं, band width for bright bands. तो हम क्या लिख सकते हैं, it is the distance between It is the distance between two successive bright bands. It is the distance between two successive bright bands. तो बेटा ये हमारी डेफिनेशन हो गई। तो हम निकाल सकते हैं bright bands के लिए, we can consider path difference is equals to क्या था, इवन मल्टीपल ऑफ क्या था, लैम्डा बाय टू। तो हम लिखेंगे x d upon d is equals to two n, क्या मिला था हमें, लैम्डा बाय टू। पहले फर्स्ट bright निकालेंगे, फिर सेकंड bright निकालेंगे और फिर सेकंड माइनस क्या कर लेंगे, फर्स्ट कर लेंगे। आप सेकंड और थर्ड भी निकाल सकते हैं, थर्ड और फोर्थ भी निकाल सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। मैं क्या करूंगा, फर्स्ट और सेकंड निकालूंगा और सेकंड माइनस फर्स्ट करूंगा, यानी हमें वो आंसर मिल जाएगा। फॉर फर्स्ट bright हमें क्या इक्वेशन मिल रहा है, देखिए, x one d upon d, x one d upon d is equals to two, n की वैल्यू क्या होगी, वन हो गई। ये हमने कल देखा था, इसलिए आज हम जल्दी जल्दी निकाल सकते हैं। तो हमें एक्स वन की वैल्यू मिल रही है बेटा, x one is equals to two two क्या हो गया, cancel, x one is equals to lambda d upon क्या मिल गया, स्मॉल डी मिल गया। ये हो गया हमारा फर्स्ट bright. सेकंड bright निकाल लेते हैं उसी उसी में। For second bright, second bright क्या मिलेगा हमें, x two d upon d is equals to two into two lambda upon d, sorry lambda upon क्या होगा, टू होगा, lambda upon two, two two क्या हो गए, कैंसिल। तो x two is equals to two lambda d upon small d, is the position for second bright. अब band width क्या है, band width आपको अब समझ में आ गया होगा हमें करना क्या है। Band width क्या है, distance between two successive bright bands. तो successive bright bands, therefore bandwidth it is given as, bandwidth it is given as W is equals to क्या होगा, W is equals to x two minus x one. कोई कहेगा sir x three minus x two चलता है, कोई कहेगा sir x four minus x three, that is also right. कोई कहेगा sir x sixteen minus x fifteen, that is also right. वो आप निकाल सकते हैं, बस n की वैल्यू क्या होगी, चेंज होगी। हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक्सप्रेशन निकाल रहे हैं band width का, तो हम x two minus x one कर लेंगे और हमें आंसर मिलेगा। तो एक्स टू की वैल्यू हमें है two lambda d upon small d minus lambda d upon small d. बहुत से बच्चों को मैंने देखा है कि सब्सट्रैक्शन गलत करते हैं। तो W is equals to क्या होगा, कॉमन क्या निकला, मैं आज करके दिखाता हूं एक बार। तो lambda d upon small d common निकला, इन ब्रैकेट क्या मिला, टू माइनस वन कितना है, वन। तो band width की आखिरी वैल्यू क्या आई बेटा आपके पास, so band width it is given by lambda d upon small d. ये आपको दूसरा फॉर्मूला है जो interference का मैं आपको क्या कह रहा हूं कि आपको इसे याद करना है। पहला फॉर्मूला है कि path difference is equals to कितना, एक्स डी अपॉन डी।
और दूसरा फॉर्मूला आपको याद करना है that width is equals to lambda d upon small d। ये आ गई हमारी band width. तो क्या करेंगे आप, चार्ट बनाएंगे और चार्ट में आप width का फॉर्मूला लिखेंगे। लैम्डा क्या हो गया बेटा, आप एक बार टर्म बताइए, लैम्डा क्या हो गया? Lambda is the wavelength, d is the distance between source and screen and small d is the distance between two sources. So ये होगी हमारी लैम्डा डी अपॉन डी। ये दोनों फॉर्मूले थोड़े से कंफ्यूज कर सकते हैं, इसे इसलिए इसे बार बार लिख के देखना हमारा काम होता है। तो यही तो मजा है physics का। ये हो गया हमारा कौन सा, band width for bright bands. एक बार इसे ही चेक करने के लिए कि band width सब स्टेडी है कि नहीं, पैटर्न अच्छा है कि नहीं है, तो इसे चेक करने के लिए dark bands भी निकाल के देखेंगे। तो band width for dark bands भी निकाल के एक बार देख लेते हैं। तो जैसे मैं पॉज नहीं करने वाला हूं इसलिए मैं क्या करूंगा, band width फॉर bright के जगह पे हम बाकी सब क्या करेंगे, रब कर लेंगे। तब तक आपके दिमाग में dark bands के लिए एक स्ट्रक्चर बना लीजिए कि हम क्या करने वाले हैं। और यहां पे हम क्या लिखेंगे बेटा, band width फॉर क्या लिखा, dark bands, distance between two successive, bright की जगह क्या हो जाएगी अब, distance between two successive dark bands. देखो फिर से लिखना यही इंपॉर्टेंट चीज होती है, because फिर से लिखने से क्या होगा, इसके हमारा रिपीटिशन भी हो जाएगा और आपको समझ में भी आ जाएगा। तो bright band width for dark bands चलिए निकालते हैं। सबसे पहले dark बैंड के लिए पहले हम लेंगे, फॉर्मूला क्या आया था, path difference is equals to क्या मिला था, ऑड मल्टीपल ऑफ क्या था, लैम्डा बाय टू। जल्दी जल्दी पाथ डिफरेंस की वैल्यू क्या थी बेटा, X D upon D is equals to odd two n plus one, क्या बना, lambda by two. First dark निकाल लेते हैं, for first dark, for first dark तो क्या होगा, X one D upon D is equals to n की वैल्यू क्या होगी, one, two plus one that is three, तो क्या बन गया थ्री लैम्डा बाय टू। और एक्स वन की हमारे लिए पास वैल्यू मिल गई X one is equals to, ये सब उधर गया, थ्री लैम्डा डी अपॉन क्या मिल गया, टू डी मिल गया एक्स वन, यानी ये कौन सा dark है, first dark point. Second dark निकालेंगे, चलो second dark, second dark, second dark point कैसा मिलेगा, X two D upon D is equals to, n की वैल्यू कितनी होगी बेटा, टू हो गई, तो two plus two into two four, four plus one five, five lambda upon two, value हमारे में हमारे क्या मिलेगी, X two is equals to five lambda D upon twice of small d। ये हो गई हमारा लैम्डा एक्स टू हो गया। सेकंड dark भी हमें मिल गया। हमें क्या निकालना है, band width निकालनी है, तो band width फॉर कौन से bands, dark bands. जरा मुस्कुरा के निकालेंगे, क्या होगा, W is equals to क्या, X two minus X one. बिल्कुल टेंशन नहीं है, आराम से हो जाएगा। X two minus X one कितना, W is equals to five lambda D upon two D minus three lambda D upon two D. आप कौन से भी दो dark बैंड चुन सकते हैं। अब ये सब्सट्रैक्शन कोई रॉकेट साइंस नहीं है दोस्तों, ये बहुत इजीली हो जाएगा। देखिए हम क्या करेंगे, lambda D upon two D क्या निकाल सकते हैं आप, कॉमन, और क्या मिला ब्रैकेट में, five minus three that is two, two two क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो गया ना, कैंसिल, क्योंकि मैंने देखा है बहुत लोगों को सब्सट्रैक्शन में लटकते हुए। तो width, band width क्या मिली, लैम्डा डी अपॉन डी। ताली बजा दीजिए एक बार। क्यों? क्योंकि दोनों की band width कैसी आई हमारी, सेम आ गई। कि width पहले भी band width कैसी है, सेम है। band width कैसी है, लैम्डा डी बाई डी। इस भी यहां की भी band width कैसी आई हमारी, लैम्डा डी बाई डी। यानी दोनों band width बेटा अगर सेम है तो interference pattern तो हमारा सही है, और band width की वैल्यू भी हमें कैसी मिल गई, लैम्डा डी अपॉन डी। और जिस interference पैटर्न में width सही रहती है, देखिए ऐसे अरेबियन नाइट्स के बारे में सुना है आपने, अली बाबा और चालीस चोर की स्टोरीज रहती थी कि एक स्टोरी में से दूसरी स्टोरी निकलती रहती है। वैसे जहां पे width खत्म हुई वहां पे एक और स्टोरी बढ़ती है कि जहां पे width सेम रहेगी तो उस interference पैटर्न को हम कहेंगे स्टेडी interference पैटर्न। क्यों, interference तो है लेकिन कैसा है, स्टेडी है, कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं है। क्या दो सब bright बैंड और dark बैंड वो कैसे है, एक दूसरे से equally spaced है, तो ऐसा हम कह सकते हैं। तो उसके बारे में एक बार डिस्कस कर लेते हैं। band width के बारे में कोई टेंशन, कोई टेंशन नहीं है। अगर कोई टेंशन नहीं है तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए नो टेंशन करके, आगे बढ़ते हैं। तो बेटा ऐसा रहता है interference. अब interference यानी क्या है, दो सोर्सेज थे बेटा हमारे, याद है आपको, एक सोर्स था हमारा एस वन और एक था एस टू। यहां से क्या हो रहा था, interference पैटर्न हम स्क्रीन पे तैयार कर रहे थे और कुछ कुछ ऐसा दिखता है interference पैटर्न ऑन स्क्रीन कि जिसके बीच में क्या है, सेंट्रल bright स्पॉट होता है, सेंट्रल bright, और फिर अल्टरनेट वो कैसे बनते जाता है, bright और dark, और जिसकी band width कितनी होती है कंपल्सरीली एक्स, हम एक्स से नहीं डब्ल्यू से इंडिकेट कर रहे हैं, तो W is equals to हम कितना लिख सकते हैं, lambda D by small d। ये हमारा फॉर्मूला होता है for band width of that particular equation. तो बेटा एक समझ लीजिए, the interference pattern which is clearly visible and it contains equally spaced alternate bright and dark bands. कि क्या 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 कहना है मेरा कि पैटर्न कैसा होना चाहिए, क्लियरली विजिबल होना चाहिए। दूसरा, उसमें अल्टरनेट कौन से बनने चाहिए, bright और dark bands, कुछ ज्यादा तो नहीं मांग रहे हैं। फिर उस पैटर्न को हम कैसे कहेंगे कि ये interference पैटर्न कैसा है, स्टेडी है।
कि steady interference pattern बन गया है। तो steady interference pattern बनाने के लिए हमारे पास बेटा क्या है, कुछ कंडीशंस भी है। अब मैं क्या करूंगा, फिर से हम कंडीशंस कंटिन्यू करेंगे। अगर दो मार्क्स के लिए कोई क्वेश्चन आना है तो conditions for steady interference pattern आएंगे। हर एक कंडीशन हम एक्सप्लेन करके बोलेंगे और हमें बस कंडीशंस क्या करनी है, याद रखनी है। छह कंडीशंस हम क्या करेंगे, इन टोटलिटी बात कर सकते हैं। तो interference pattern के बारे में आपको समझ आ गया कि interference pattern which is clearly visible and contains equally spaced alternative और alternate bright and dark bands, it is called as steady interference pattern. तो कंडीशंस पे चलते हैं। तो एक एक कंडीशन हम क्या करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो एक एक कंडीशन हम क्या करेंगे, बात करते हुए कंप्लीट करते जाइए। सबसे पहली कंडीशन है the two sources must emit और two sources of light should be coherent. Two sources of light must be coherent और should be coherent. Coherence का मतलब क्या है कि they should emit emit light of in और light in same phase. Theoretical topic है, तो हम क्या कह सकते हैं कि two sources must be coherent, यानी कोहेरेंस का मतलब क्या होता है कि इन दोनों में से कैसा light निकलना चाहिए, the light must be in same phase, ताकि हमें कैलकुलेशन करने में आसानी हो सके। फिर एक और कंडीशन इसकी मिलती है कि जो कंडीशन हम कह सकते हैं, ये हमारी फर्स्ट कंडीशन होगी, two sources of light must be coherent. Coherence पे हमें एक और टॉपिक आगे है, इसलिए आज उस पर ज्यादा डिस्कशन हम नहीं करेंगे। दूसरा है the two sources of light, ये तो कॉमन रहेगा, सोर्सेज के बारे में डिस्कशन है। Two sources of light must be monochromatic. Must be कैसा है, monochromatic. मोनो यानी सिंगल, क्रोम यानी वेवलेंथ। तो monochromatic यानी क्या, they should emit light of single wavelength. They should emit light of single wavelength, यानी दोनों में से एक ही वेवलेंथ का, एक ही कलर का light आना चाहिए ताकि हमें bright और dark पॉइंट्स आसानी से मिल सके। यहां पे मैंने क्या किया था, यहां पे मैंने ऑरेंज कलर के bright निकाले थे, रेड और ग्रीन कलर के, और सॉरी कौन सा कलर है, ब्लू है, ब्लू कलर के क्या है, dark पॉइंट्स निकाले थे। तो हमें इसके बजाय कैसा है, सिंगल कलर का यूज करना होगा। और दूसरा, तीसरी कंडीशन हम कह सकते हैं, the two sources of light should be in same amplitude.
पहला क्या था? Two sources must be coherent, two sources must be monochromatic, two sources must be in same amplitude. और फिर दो इंपॉर्टेंट हमारे लिए कंडीशंस आती हैं। फोर्थ कंडीशन कह, कह सकते हैं D, that is distance between sources must be small. Distance between two sources कैसा होना चाहिए? स्मॉल होना चाहिए। और फिर की लास्ट और कंडीशन हमारे है capital D, that is distance between source and screen must be large. कैसे होना चाहिए? Distance between source and screen must be large. Small d छोटा ही होना चाहिए, कैपिटल डी बड़ा ही होना चाहिए। ऐसा हम ऐसे याद रख सकते हैं। और आखिरी एक है जो नॉर्मल है कि light should be in same polarization. Light should be in same polarization यानी क्या, अगर लाइन वेक्टर है तो दोनों तरफ से कौन सी वेक्टर निकलनी चाहिए? लाइन वेक्टर ही निकलनी चाहिए। अगर डॉट वेक्टर है तो दोनों तरफ से डॉट वेक्टर ही निकलनी चाहिए। तो ये थी बेटा कंडीशंस। कंडीशंस आप अगर आपको बहुत अच्छे से समझनी है तो एक बार फिर से रिपीट करेंगे हम। क्या कहें? Two sources of light must be coherent, two sources of light should be monochromatic in same amplitude, small d must be small, capital D must be large, light should be in same state of polarization. इसे दो मार्क के लिए इनलिस्ट किया जाता है। बहुत सारे क्वेश्चंस पे क्वेश्चन पेपर्स में इसे देखा गया है। तो बच्चों कमेंट सेक्शन में लिखिए कि कौन कौन सी कंडीशंस आपको अच्छी लगी कि हम अच्छे से इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो होपफुली आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। इंट्रोडक्शन अच्छा लगा था ना, एक बार फिर से देख लेना और कमेंट बॉक्स में मुझे बताना कि कैसा लगा इंट्रोडक्शन। बाकी होमवर्क के तौर पर आज हमें इस सब कंडीशंस को क्या करना है, लिख के मुझे भेजना है। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सबको बताइए कि हम कैसे पढ़ते हैं और physics कितना आसान है। तो आप पढ़ते रहे, हम पढ़ाते रहेंगे। Thank you.